Hello friends, अभी हम करने वाले हैं CAT 2022 slot 3 का एक question, जो बहुत easy है और simple interest का एक question है Question says, Neetu has an initial capital of 20,000, उसके पास initial capital है 20,000 रुपीज की She invest 8,000 at 5.5% in bank A, 5,000 at 5.6% in bank B and the remaining amount, जो 20,000 में से 8,000 और 5,000 हटाने के बाद बचेगा तो वो हमारे पास बचेगा 20,000 minus 8,000 minus 5,000 which is equal to 7,000 तो 7,000 invest किया है उसने, X percent से bank C में, each rate being simple interest per annum Her combined annual interest income from this investment is equal to 5% of the initial capital यानि की जो total interest income आईए, वो 5% of the initial capital है आँ मेरे पास initial investment कितना है 20,000 और 5% कितना हुए उसका 1,000 रुपीज यानि की मेरे पास interest income आईए, तीनो investment से 1,000 रुपीज की If she had invested her entire capital in bank C alone, then the her annual interest income in रुपीज would have been यानि की अगर हमने सारा investment bank C वाली interest rates पे किया होता तो हमारा total जो है, वो हमारा interest कितना आथा, वो हमें निकालना है तो question के according क्या है हमारे पास, हमारे पास initial amount is 20,000 रुपीज इनको हमने 3 bank में लगाया है, पहला जो हमारा है, वो है 8,000 रुपीज जो हमारा bank A में हुआ है, जिसकी rate of interest है 5.5%, दूसरा हमारा है 5,000 रुपीज, जो है हमारा 5.6% के हिसाब से, यह हमारा bank B और हमारा bank C जो है, उसमें कितना investment है, जो बचा हुआ investment है तो 20,000 minus 8,000 minus 5,000, यह कितना हो गया हमारे पास, total 7,000 तो C में investment हुआ, 7,000 का मैं मान लेता हूँ, उसकी rate of interest X percent है, तो total interest income कितनी है मेरे पास, यह कहा गया है total interest is 5% of the initial capital, तो 20,000 मेरे पास अगर initial investment है और उसका जो interest income है total, वो आई है मेरे पास 5%, तो 20,000 का 5% मेरे पास होता है 1,000, इसका मतलब तीनों का sum निकालके मेरे पास जो income आनी चाहिए, वो आनी चाहिए मेरे पास 1,000 रूपीज, तो इससे interest income हो जाएगी अगर मैं 8,000 को 5.5% के हिसाफ से देखता हूँ, तो मेरे पास interest income for 1 year will be equal to 440 रूपीज, इसकी income हो गई 440, इसकी हो जाएगी हमारे पास 5000 रूपीज, 5.6% के हिसाफ से, that is equal to 280 रूपीज, इसकी जो income आएगी मेरे पास, वो आएगी total interest income है मेरे पास 1000 minus 440 plus 280, 440 plus 280, इसे solve करके आजाएगा हमारे पास 1000 minus 720 which is equal to 280 रूपीज, इसका मतलब C से जो हमको income होई है, वो 280 रूपीज की होई है, अब हमें निकालना है X की value, तो obviously आप देख सकते हैं कि 7000 पे, अगर 280 रूपीज हमको interest चाहिए, तो obviously यह हमारा 4% हो जाएगा, 7000 का 4% 280, अगर आपको ऐसे calculate नहीं कर पाते हैं, तो कोई issue नहीं है, हम क्या कर सकते हैं इस case में, यहाँ पे हम 280 रूपीज का हमारे पास interest है, principle है हमारे पास 7000 रूपीज, rate of interest हमें निकालनी है, which is हमारे पास यहाँ पे है, rate of interest X into time period 1 year divided by 100, इसको solve करेंगे हम, solve करके हमारे पास X की value आ जाएगी 4%, यानि X की value हमारे पास 4% आ गई है, यह हमारे पास C पे जो rate of interest है, वो हमारे पास 4% का है, अब हमको बताना है, अगर total investment जो 20,000 रूपीज का है, अगर वो 4% पे invest किया होता, तो हमारा interest कितना हाता, तो obviously 20,000 का 4% जो होता है, वो हमारे पास 800 रूपीज होता है, अगर आपको नहीं निकालना, तो simple सा formula भी है, 20,000 का 4% that is equal to, इसको इससे solve कर देंगे, तो यह आजाएगा मेरे पास 800 रूपीज, तो इसका मतलब यह हो गया कि, अगर total amount मेरे पास 4% से invest होता, तो interest income आती 800 की, यह simple सा एक्दम question था, जो cat last year 2020 की में पूछा गया है, और यह slot 3 का हमारे पास है question था, आखो फिर भी question में अगर कोई doubt होता है, cat's Reddit कोई भी doubt होता है, तो definitely आप comment section में पूछ सकते हैं.